Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे PGCIL power grid की। आप यहां पर जो न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आपकी जारी की गई है जूनियर टेक्नीशियन ट्रेनी पोस्ट के लिए, इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। और इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर पाएंगे। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फ्रेंड्स आप Jobrasta डॉट कॉम पर भी विजिट कर सकते हैं। बात करते हैं इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के लिए। तो ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप इसमें आवेदन करेंगे। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो डायरेक्टली लॉगिन आप कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन टैब पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए आपको कुछ बेसिक जानकारी एंटर करनी है, जिसमें आपको आपकी मेल आईडी एंटर करनी होगी दो बार और एक अल्टरनेटिव मेल आईडी भी आपको देनी होगी। ऐसे ही आपको दोनों मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल करने होंगे। तो मोबाइल नंबर आपके पास दो होने चाहिए। अगर आपके पास एक ही मोबाइल नंबर है तो आप अपने पेरेंट्स का भी मोबाइल नंबर यहाँ पर दे सकते हैं। अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर देना ज़रूरी है और अल्टरनेटिव मेल आईडी भी देना ज़रूरी है। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर दिए गए इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और यहाँ से दिए गए रजिस्टर टैब पर क्लिक कर देंगे। रजिस्टर टैब पर क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद सिंपली आपको आपकी मेल आईडी और एक कैप्चा कोड डालकर लॉगिन विद ओटीपी करना है। आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो डालकर आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। ईमेल की जगह मोबाइल से करना चाहें तो आप मोबाइल नंबर भी डालकर कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन कर सकते हैं ओटीपी के साथ। आपको इनमें से किसी भी एक मीडियम से यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे और पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद आपके सामने आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। डैशबोर्ड में आपको देखिए चार यहाँ पर बॉक्स मिलेंगे। पहला है पर्सनल डिटेल का, सेकंड है मेलिंग का, तीसरा है आपके अकाउंट डिटेल्स का और लास्ट है आपके कोई भी रिलेटिव वर्किंग है पावर ग्रिड में उनकी जानकारी का। तो आपको अप्लाई करने से पहले आपको जो प्रोफाइल है वो आपको कंप्लीट करना होगा, मतलब जो आपका जितना भी जानकारी है वो आपको फिल करना होगा। उसके बाद ही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। साथ में आपको यहाँ पर आपकी जेपीजी फॉर्मेट में पिक्चर जो है, फोटो जो है वो आपको अपलोड करनी होगी। तो यहाँ पर ब्राउज पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट करके यहाँ पर आप उसे अपलोड कर सकते हैं। यह अपलोड करने के बाद आपको सबसे पहले पर्सनल डिटेल सेक्शन को कंप्लीट करना है। आप इस ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलता है नेम का। तो फ्रेंड्स कैंडिडेट का पूरा नाम आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। गार्जियन टाइप में आप फादर या हस्बैंड जो भी आप ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं उनका फ्रेंड्स पूरा नाम आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर मदर नेम एंटर करना होगा। ये फ्रेंड्स एंटर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपके DOB means date of birth का। तो आपको आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको सेलेक्ट करनी है। मैं यहाँ पर सिर्फ जानकारी सैंपल के तौर पर, डेमो के तौर पर फिल कर रहा हूँ, आपकी एक्चुअल जानकारी आपको देनी होगी। जेंडर सेलेक्ट कीजिए, माइनॉरिटी कंपनी से बिलोंग करते हैं तो सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप नॉट एप्लीकेबल करेंगे।
इसके बाद आपको यहाँ से कंट्री सेलेक्ट करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन नेशनलिटी का है, आपका डोमिसाइल स्टेट कौन सा है। इसके अलावा अगर आप दंगों के विक्टिम हैं तो येस या नो कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस क्या है वो आपको यहाँ पर देना होगा। ये जानकारी फिल करने के बाद आप इस जानकारी को यहाँ से ऐड कर देंगे। जानकारी फ्रेंड्स जब आपकी सक्सेसफुल यहाँ पर ऐड हो जाती है, इसके बाद ही आप फिल मेलिंग डिटेल्स पर जाएंगे। मेलिंग डिटेल्स में जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वो जानकारी फुल फिल करनी है। लैंडमार्क कोई है तो आप जानकारी दे सकते हैं। आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा लगता है, इसके अलावा सिटी कौन सी है, इसके अलावा आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, कंट्री कौन सी है, इसके अलावा स्टेट कौन सा है, ये जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी। तो बेसिक जानकारी है आपके प्रेजेंट एड्रेस की जो कि आप यहाँ पर एंटर करेंगे। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, और ये अलग अलग है तो आप अलग अलग इसकी एंट्री कर सकते हैं। एड्रेस की एंट्री करने के बाद सेम आप इस डाटा को ऐड करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर जाएंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स आपके अकाउंट डिटेल्स का, मतलब आपकी बैंक की डिटेल्स का। अब ये फ्रेंड्स है आपके टीए क्लेम पेमेंट के लिए, मतलब ट्रेवलिंग अलाउंस के लिए। तो जो रिजर्व कैंडिडेट है जिनको ट्रेवलिंग अलाउंस मिलेगा उनको ये जानकारी फुलफिल करना जरूरी है। जिनके लिए नहीं है वो डायरेक्टली इसको यहाँ पर जो है नेक्स्ट स्टेप पर जा सकते हैं। पर आपके पास अकाउंट डिटेल्स हैं तो आप अपने अकाउंट की जानकारी यहाँ पर देना चाहें तो दे सकते हैं, जिसमें अपना अकाउंट होल्डर नेम, बैंक का नाम, branch name, branch city, account number और आईएफएससी कोड आपको देना होगा। अब ये जितनी भी छः के छः बॉक्स हैं इनकी जानकारी आपको मिल जाती है आपके बैंक की पासबुक पर। तो बैंक की जो पासबुक है उसका जो फर्स्ट पेज होता है जिस पर आपकी सब डिटेल्स मेंशन होती हैं, उस पर आपको आपकी सारी जानकारी मिल जाएगी। सिटी, नेम, ब्रांच नंबर, जो नेम है, आईएफएससी कोड है, सब जानकारी आपको वहां पर मिल जाती है। वहां से आप नोट डाउन करके यहाँ पर मेंशन कीजिए और उसके बाद सेम यहाँ पर इसे ऐड करके आप यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन पर जा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके पावर ग्रिड रिलेटिव डिटेल्स का। अगर आपका कोई भी जो रिलेटिव है वो आपका यहाँ पर काम करता है पावर ग्रिड में तो आप उनकी जानकारी ऐड न्यू रिलेटिव से दे सकते हैं। अगर कोई वर्क नहीं करता है तो आप इसे डायरेक्टली गो टू प्रोफाइल पर आप जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एक मैसेज मिलता है कि आपका जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट हो गया है, अब आप अप्लाई कर सकते हैं रिक्रूटमेंट के लिए। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको नेविगेट टू एप्लीकेशन पेज का एक ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद रिक्रूटमेंट फिल्टर आप यहाँ से कर सकते हैं, मतलब कंपनी सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपना रीजन यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और सर्च कर सकते हैं। या फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो आपको पोस्ट आईडी है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। जो भी आप यहाँ पर वैकेंसी चेक कर रहे हैं उसका स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट आपको यहाँ पर मिल जाता है। और उसके बाद आपको यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन भी मिल जाता है, मतलब यहाँ से एडवर्टाइजमेंट भी सेलेक्ट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। और आपको क्लिक here to apply का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो आप यहाँ से इसे अप्लाई भी कर सकते हैं।
तो बस आपको फ्रेंड्स यहाँ पर करना क्या है कि आप यहाँ पर जो भी पोस्ट आईडी आपको दी गई है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आप जो भी पोस्ट आईडी के लिए अप्लाई करना चाहें आपको दिए गए अप्लाई वाले सेक्शन पर जाकर आपको क्लिक करना होगा। इसके लिए फ्रेंड्स आपसे कहा गया है, देखिए रीजन जो है वो केयरफुली आप यहाँ पर जो है अप्लाई करने के लिए सेलेक्ट करें, क्योंकि आप केवल एक ही रीजन के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर एक ही एप्लीकेशन फॉर्म एक ही पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है। इसलिए अप्लाई करने से पहले जो भी जानकारी आपसे यहाँ पर रिक्वायर्ड की गई है वो आप फुलफिल आपको करना जरूरी है। अब यहाँ पर क्योंकि हम बात कर रहे हैं जूनियर टेक्नीशियन ट्रेनी पोस्ट के लिए, तो इसके लिए जो भी आपको यहाँ पर रीजन दिए गए हैं इन रीजन के लिए आप जिसमें भी अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस यहाँ पर मिल जाती हैं। आप जो भी गाइडलाइन आपको दी गई है फोटोग्राफ, सिग्नेचर के अलावा डॉक्यूमेंट्स की, वो सब आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने पर आप I have read पर क्लिक करेंगे कि आपने जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं उनको आपने ध्यान से पढ़ लिया है। इस पर क्लिक करने के बाद इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका आता है वो आता है कैटेगरी का। तो देखिए जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है तो यस या नो कर सकते हैं आप यहाँ पर। इसके बाद देखिए अगर आप डिपेंडेंट है एक्स सर्विसमैन, डिसेबल या किल्ड इन एक्शन के, तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन आपका आता है इंटरनल एम्प्लॉय का। अगर आप यहाँ पर वर्किंग है पावर ग्रिड में तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको ऑप्शन मिलता है सेव ड्राफ्ट का। तो जो भी जानकारी आपने अभी तक यहाँ पर फिल की है उसको एक बार चेक कर लें और उसके बाद सेव ड्राफ्ट आप यहाँ से कर देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ड्राफ्ट सेव होने के बाद आपको देखिए यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलता है क्वालिफिकेशन का, एक्सपीरियंस का, अदर एसेंशियल डिटेल्स का और डॉक्यूमेंट अपलोड का। तो आपको सबसे पहले क्वालिफिकेशन डिटेल सेक्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर कहा गया है आपका जो है इस क्वालिफिकेशन आपकी जो भी आपकी क्राइटेरिया अपने फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं वो आपको फुलफिल करना जरूरी है। तो सबसे पहले आप ऐड क्वालिफिकेशन यहाँ से करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल सेक्शन ओपन हो जाएगा और यहाँ पर सबसे पहले है एसेंशियल क्वालिफिकेशन। तो आपको यहाँ पर वन का ऑप्शन मिलता है, आप वन सेलेक्ट करेंगे। एजुकेशन टाइप में आप सर्टिफिकेट कोर्स सेलेक्ट करेंगे। क्वालिफिकेशन टाइप में आप टू ईयर आईटीआई सेलेक्ट करेंगे। डिसिप्लिन में आपको इलेक्ट्रीशियन यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। कोर्स टाइप आपका कौन सा है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है जो कि फुल टाइम आपको मिलता है। परसेंटेज ऑफ मार्क्स कितना है तो आपकी जो भी परसेंटेज है वो आपको यहाँ पर देनी है विद टू डेसिमल प्लेसेस तक। इसके बाद डिवीजन कौन सा है वो आपको जानकारी यहाँ पर देनी होगी। इसके बाद है आपका कोर्स कब से कब तक रहा है। अब देखिए आपका जो कोर्स रहा है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी, मतलब आपने इसको कब पास आउट किया। आप यहाँ से date, month and year select कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आपका देखिए जो रिजल्ट की जो डेट है वो आपको यहाँ पर देनी है और इसके अलावा कोर्स आपका कब स्टार्ट हुआ था आप उसकी जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। कोर्स स्टार्ट होने की डेट आपको नहीं पता है तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर डेट एंटर कर सकते हैं। जो ड्यूरेशन है वो आपको फुलफिल करना जरूरी रहता है। जैसे दो साल की आईटीआई रिक्वायर्ड है तो यहाँ पर दो साल के पहले की कम से कम आपको यहाँ पर डेट देनी होगी।
इसके बाद आपको यूनिवर्सिटी देनी है, आपके इंस्टीट्यूशन का नाम देना है, मतलब किस इंस्टीट्यूशन से, कॉलेज से आपने यहाँ पर क्वालिफिकेशन कंप्लीट की है, और उसके बाद आप इसे यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपकी क्वालिफिकेशन की एंट्री करने के बाद अब नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके एक्सपीरियंस डिटेल का, तो आप यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए कोई भी एक्सपीरियंस की आपको यहाँ पर जरूरत नहीं होती है अप्लाई करने के लिए, फिर भी अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप ऐड एक्सपीरियंस पर जाकर अपने एक्सपीरियंस की जानकारी दे सकते हैं। इसके बाद आता है आपका अदर एसेंशियल डिटेल ऑप्शन, आप इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखिए सबसे पहले है एग्जाम सेंटर प्रेफरेंस, तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट और इसके बाद यहाँ पर आता है आपका देखिए दिल्ली, जयपुर, देहरादून। तो आप इनमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फर्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद यहाँ पर सेंटर चूज करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप इसे ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद आपका देखिए एग्जाम सेंटर यहाँ पर आ जाता है, तो आप यहाँ पर केवल एक ही सेंटर को जो है चूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है रिटर्न लैंग्वेज प्रेफरेंस, तो यहाँ पर सेम आपको फर्स्ट देना है, कौन सी लैंग्वेज में आप यहाँ पर रिटर्न एग्जाम देना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर इसे भी आपको ऐड कर देना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये जानकारी ऐड होने के बाद आपका नेक्स्ट ऑप्शन है, अगर आप रोजगार कार्यालय में रजिस्टर हैं तो आप यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप सिंपली नो कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अदर कैंडिडेट डिटेल्स है, जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आपसे पूछे गए हैं। अगर आपका इनमें से कोई भी ऑप्शन एप्लीकेबल है तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। जैसे कोई भी मेजर एलिमेंट आपके खिलाफ यहाँ पर जैसे कैंसर है, टीबी है, कोई भी आपका है तो आप यहाँ पर सफ़र करते हैं उससे, तो आप उसके लिए जानकारी दे सकते हैं। कभी अरेस्ट हुए हैं या आपके खिलाफ कभी convicted by any case of court of law चल रहा है या आपको कोई भी एग्जाम देने से मना किया गया है, तो आप यहाँ पर यस या नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको दिए गए सभी ऑप्शंस के नीचे देखिए जितने भी ऑप्शंस आप यहाँ पर टिक करते हैं आपको यहाँ पर सबमिट डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा। आपको हर एक ऑप्शन के नीचे जो सबमिट बटन दिया गया है यहाँ से आप यहाँ से डाटा को सबमिट कर देंगे। तो डाटा फ्रेंड्स जब आपकी यहाँ पर सबमिट हो जाती है, इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन मिलता है। अब आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके डॉक्यूमेंट अपलोड का। तो यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करने हैं, साइज आपको दिया गया है। आपका टेन का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, आपका जो क्वालिफिकेशन है आईटीआई का उसका सर्टिफिकेट और उसका जो मार्कशीट है जिसमें आपके मार्क्स इंडिकेट हो वो आपको अपलोड करना है। जितनी भी मार्कशीट है वो कंबाइंड करके आप पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। आपका कैटेगरी या ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है और आप रोजगार कार्यालय में अगर रजिस्टर हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो इसमें से जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके एप्लीकेबल हैं वो सारे आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने सैंपल के तौर पर कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए हैं, तो आपके जो भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं वो सारे आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए चारों ऑप्शन आपके कंप्लीट हो जाते हैं। इसके बाद आप गो टू एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पर जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे आने पर आपको सबसे पहले यहाँ पर इसे डिक्लेयर करना है। डिक्लेयर करने के बाद आपको यहाँ से प्रीव्यू चेक करना है और प्रीव्यू चेक करने के बाद आप यहाँ से सबमिट इसे कर सकते हैं।
सबमिट करने के बाद आपका देखिए एप्लीकेशन आईडी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एप्लीकेशन प्रिंट आउट का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद है आपके एप्लीकेशन पेज जो कि पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फीस है। अगर ये आपका एप्लीकेबल है तो आपको यहाँ पर फीस आपको पे करनी होगी, तो आपको यहाँ पर फीस पे करने का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके अलावा फ्रेंड्स आपका देखिए जो डैशबोर्ड है वहां पर जब आप जाते हैं तो नीचे आपको लिस्ट ऑफ अप्लाइड एप्लीकेशन का ऑप्शन भी मिल जाएगा, जिसमें आप अपनी एप्लीकेशन डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। साथ में आप चाहें तो सबमिट या चेंज कर सकते हैं एप्लीकेशन को, और आप यहाँ से फ्रेंड्स एडवर्टाइजमेंट भी चेक कर सकते हैं। स्टेटस में आपको देखिए सबमिटेड एप्लीकेशन का ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाता है, मतलब आपका एप्लीकेशन फॉर्म सक्सेसफुली यहाँ पर सबमिट हो गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप स्टेटस पर जाएंगे, कैंडिडेट स्टेटस टाइमलाइन पर, तो आपको यहाँ पर भी देखिए सबमिटेड एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा कि आपने यहाँ पर जो फॉर्म है वो फाइनली यहाँ पर सबमिट कर दिया है। तो जो आपकी प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गई है। और बाकी की जानकारी जैसा मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपसे कहा, आप Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.